हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल RS NOTES पर। और आशा करता हूं दोस्तों आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आपका हरियाणा पुलिस का एग्जाम होने जा रहा है और उसके लिए हम आपके लिए एक खास वीडियो लेके आए हैं जो कि इतिहास से संबंधित है। भारतीय इतिहास हमारा आज का टॉपिक है दोस्तों। जो आपका हरियाणा पुलिस का एग्जाम होता है उसमें दो से तीन क्वेश्चन जो हैं भारतीय इतिहास से पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में आपको बस वही क्वेश्चन मिलेंगे जो बार-बार एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे पूछे जा सकते हैं। तो आप एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिएगा, वीडियो अंत तक देखिए। उससे पहले आप RS NOTES चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए दोस्तों शुरू करें। पहला क्वेश्चन देखिए। पहला है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस गुप्त शासक द्वारा की गई थी? नालंदा विश्वविद्यालय जो है उसकी स्थापना किस गुप्त शासक द्वारा की गई थी? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, कुमारगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या समुद्रगुप्त। तो नालंदा विश्वविद्यालय की जो स्थापना है दोस्तों ये की गई थी कुमारगुप्त प्रथम द्वारा। ऑप्शन पहला दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए। अगला, सल्तनत वंश की विशालतम स्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था बनाई थी। सल्तनत वंश की जो है विशालतम स्थायी सेना जिसका भुगतान जो है सीधा राज्य द्वारा किया जाता था किसने बनाई थी? यानी कि जो स्थायी सेना थी उसका भुगतान जो है, यानी कि उसका देखभाल जो है वो सीधा राज्य करता था, यानी जो शासक है वो सीधा करता था, तो वो किसने बनाई थी? तो ये स्थायी सेना जो है क्या वो इल्तुतमिश ने बनाई थी, अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने या सिकंदर लोदी ने? तो ये बनाई थी अलाउद्दीन खिलजी ने। ऑप्शन दूसरा दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। जो स्थायी सेना थी जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था उस सेना की जो है स्थापना अलाउद्दीन खिलजी ने की थी दोस्तों, ऑप्शन बी। हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्योंकि बार बार पूछेंगे क्वेश्चन नहीं है, तो एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिएगा। अगला, अमीर खुसरो एक संगीत संगीतज्ञ और अमीर खुसरो एक संगीत संगीतज्ञ थे और क्या थे? क्या वो सूफी संत थे, फारसी तथा हिंदी का लेखक और विद्वान थे, इतिहासकार थे या उपरोक्त सभी?
तो जो अमीर खुसरो हैं वो सूफी संत भी थे, फारसी तथा हिंदी का लेखक और विद्वान भी थे, वो फारसी तथा हिंदी में लिखते थे और इतिहासकार थे। तीनों ही दोस्तों इसके आंसर हो जाएंगे, तो उपरोक्त सभी इसके आंसर दोस्तों हो जाएंगे। ठीक है, ऑप्शन डी। अगला है, रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया? अबुल फजल ने, बदायूनी ने, अबुल लतीफ़ ने या ईश्वरदास ने? तो रामायण का अनुवाद फारसी में किया था दोस्तों बदायूनी ने, option B. Most important question दोस्तों, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो रामायण का अनुवाद था वो फारसी में बदायूनी ने किया था, ऑप्शन बी। अगला, शेरशाह की मृत्यु कहाँ लड़ते हुए हुई थी? शेरशाह की जो मृत्यु है वो कहाँ लड़ते हुई थी? चौसा में, कलिंग में, कलिंजर में या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो शेरशाह की मृत्यु जो है वो हुई थी दोस्तों कालिंजर में, ऑप्शन सी। ठीक है दोस्तों, कालिंजर में जो है शेरशाह की मृत्यु लड़ते हुए हुई थी, ऑप्शन सी दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। अगला, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? रजिया सुल्तान जो है किसकी बेटी थी? अल्तमस की, इल्तुतमिश की, कुतुबुद्दीन ऐबक की, नसीरुद्दीन की या बलबन की? तो इसका ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अल्तमस या इल्तुतमिश जिसे कहा जाता है, रजिया सुल्तान उनकी बेटी थी दोस्तों। ठीक है, इल्तुतमिश की बेटी रजिया सुल्तान थी, जो कि कैथल में जिसकी दरगाह है रजिया सुल्तान जी की। ठीक है, ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। अगला, किस सिख संघ के बारह राज्यों को क्या कहा जाता था? सिख संघ के जो बारह राज्य थे उनको क्या कहा जाता था? मिसल, गुरमत, सरदार या राखी। तो जो सिख संघ के बारह राज्य थे उनको कहा जाता था मिसल। ठीक है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, उसको मिसल कहा जाता था, ऑप्शन ए दोस्तों।
अगला देखिए, टका या रुपया चांदी का सिक्का निम्नलिखित में से किसके द्वारा चलाया गया था? टका या रुपया जो कि चांदी के थे, उसका सिक्का निम्नलिखित में से किसके द्वारा चलाया गया था? शेरशाह सूरी ऑप्शन में, अकबर, तैमूर या हुमायूं। तो ये चला गया था दोस्तों शेरशाह सूरी द्वारा। टका या रुपया जो है शेरशाह सूरी द्वारा चला गया था दोस्तों, ऑप्शन ए। अगला देखिए, शिवाजी की मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को क्या कहते थे? शिवाजी की मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को क्या कहते थे? पेशवा, सचिव, मंत्री या सामंत। तो ये कहते थे ऑप्शन ए, पेशवा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए। अगला, निम्नलिखित संधियों को काल क्रमानुसार लिखिए। जो संधियां हुई थी उनको काल क्रमानुसार लिखना है। तो सबसे पहले हुई थी दोस्तों सालबाई की संधि, ऑप्शन फोर्थ इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद हुई थी श्रीरंगपट्टम की संधि, उसके बाद हुई थी बसीन की संधि और अंत में हुई थी अमृतसर की संधि दोस्तों। सबसे पहले फोर्थ, तीसरा, दूसरा और पहला। तो ऑप्शन कौन सा है इसमें? ये आपका ऑप्शन सी, चार तीन दो एक दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, मध्यकालीन भारत में इक्ता का क्या अर्थ था? मध्यकालीन भारत में जो है इक्ता किसको कहते थे? क्या वो आध्यात्मिक प्रयोजन के लिए धार्मिक कार्मिकों को सौंपी गई भूमि होती थी? सैन्य अधिकारियों को समानुदेशित विभिन्न प्रादेशिक इकाइयों से प्राप्त भू राजस्व होता था। तीसरा ऑप्शन है शैक्षिक और सांस्कृतिक क्रियाकलापों के लिए दान होता था या जमींदार के अधिकार होते थे। तो इक्ता होता था दोस्तों ये ऑप्शन नंबर बी, सैन्य अधिकारियों को समानुदेशित विभिन्न प्रादेशिक इकाइयों से प्राप्त भू राजस्व को जो है इक्ता कहा जाता था दोस्तों। ठीक, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी? निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रार्थना जो है समाज की मांग नहीं थी? क्या वो स्त्री शिक्षा नहीं थी, विधवा पुनर्विवाह नहीं थी, लड़कों या लड़कियों की विवाह आयु में वृद्धि करना नहीं थी या अस्पृश्यता की समाप्ति नहीं थी? तो इनमें से कौन सी मांग जो है प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी?
तो ये नहीं थी अस्पृश्यता की समाप्ति, ऑप्शन डी। अस्पृश्यता की समाप्ति जो है प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी, ऑप्शन डी दोस्तों। अगला, कामंदक के नीतिसार का योगदान किस विषय में है? कामंदक के नीतिसार का जो योगदान है किस विषय में है? क्या वो तर्कशास्त्र और दर्शन पर है, गणित पर है, राजनीति की नैतिकता पर है या व्याकरण पर? तो कामंदक के नीतिसार का योगदान जो है दोस्तों ये है राजनीतिक नैतिकता पर। ऑप्शन सी दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, हर क्वेश्चन महत्वपूर्ण दोस्तों, एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिएगा। अगला है, हजारा राम मंदिर किस राज्य में था? जो हजारा राम मंदिर है वो किस राज्य में था? क्या वो अवध में है, त्रावणकोर में था, विजयनगर में था या अहोम में था? तो हजारा राम मंदिर है दोस्तों ये था विजयनगर में। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी। अगला है, इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई थी? क्या वो सातवीं शताब्दी में हुई थी, पांचवीं शताब्दी में हुई थी, पांचवीं सदी ईसा पूर्व में हुई थी या तीसवीं तीनवीं सदी ईसा पूर्व में हुई थी? तो ये हुई थी आपकी ऑप्शन नंबर ए, सातवीं शताब्दी ईस्वी में जो आपकी इस्लाम धर्म की स्थापना हुई थी दोस्तों, ऑप्शन ए। चलते हैं अगले पर। अगला है, अभिज्ञान शकुंतलम लिखने से पहले कालिदास ने निम्नलिखित में से कौन से दो नाटक लिखे थे? अभिज्ञान शकुंतलम लिखने से पहले कालिदास ने निम्नलिखित में से कौन से दो नाटक लिखे थे? तो कौन कौन से लिखे थे? ये लिखे थे विक्रमोर्वशीयम और कादम्बरी, दो नाटक जो है अभिज्ञान शकुंतलम लिखने से पहले कालिदास ने दोस्तों लिखे थे। तो इस ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? एक व चार कौन से उसमें है? ऑप्शन सी में, ऑप्शन सी दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला, निम्न में से किसको शक्तिशाली नोबलों के समूह चिहालगानी के विनाश का श्रेय दिया गया था? निम्न में से किसको शक्तिशाली नोबलों के समूह चिहालगानी के विनाश का श्रेय दिया गया था? क्या वो इल्तुतमिश को दिया गया था, रजिया सुल्तान को, बलबन को या कुतुबुद्दीन ऐबक को?
तो ये दिया गया था ऑप्शन सी बलबन को दोस्तों, ठीक है, बलबन को जो है ये श्रेय दिया गया था, ठीक है। अगला देखिए, 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था? 1540 ईस्वी में जो है किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था? चौसा, दोरा, सूरजगढ़ या कन्नौज। तो ये किया गया था दोस्तों कन्नौज के युद्ध के बाद जो है हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था दोस्तों, ऑप्शन डी, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला, भास्कर का लीलावती किस विषय का मानक मूल ग्रंथ है? भास्कर का लीलावती जो है किस विषय का मानक मूल ग्रंथ है? क्या वो गणित का है, शल्य विज्ञान का, काव्यशास्त्र का या भाषा विज्ञान का? तो दोस्तों भास्कर का जो लीलावती है वो है आपका गणित से संबंधित। भास्कर का लीलावती जो है गणित विषय का मानक मूल ग्रंथ है दोस्तों, ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और अंतिम है दोस्तों, देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों अंतिम, कि निम्नलिखित में से कौन सी एक पुस्तक अकबर के दरबार के चित्रों से सर्जित नहीं थी? निम्नलिखित में से कौन सी एक पुस्तक जो है अकबर के दरबार के चित्रों से सर्जित नहीं थी? क्या वो हज मजामा नहीं थी, रज्मनामा नहीं थी, बाबरनामा या तारीख हल्पी? तो ये नहीं थी दोस्तों ऑप्शन ए हमजानामा, ठीक है, ऑप्शन ए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। तो लीजिए दोस्तों आपकी वीडियो होती है कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करके जरूर बताइएगा और RS NOTES चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए और रोचक प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।